नमस्कार आज के इस कारिक्रम में हम चर्चा करेंगे प्रभावी प्रात्मिक शिक्षक के गुनों की प्रात्मिक इस तर पर कौन शिक्षक प्रभावी माना जाता है और उसके कौन से गुन होने चाहिए और ये चमताएं या गुन वो कैसे विख्षित कर सकते हैं और विद्याले में विद्यारतियों के साथ मिल करके अपना भी विकास कैसे कर सकते हैं सिक्षा का उद्देश क्या है सिक्षा का उद्देश विद्यारतियों में ज़्यादा अधिगम या सीखने के प्रक्रिया को तेज करना और कम समय में ज़्यादा सीखने को ही हम एक अच्छा teaching learning environment का सकते हैं और जो सिक्षक इस प्रक्रिया को ठीक से चला सके उन्ही को प्रभा कक्षा 5 का सिक्षक कक्षा 8 का सिक्षक उच्छ सिक्षा का सिक्षक सब एक ही होगा सभू में एक ही तरह के गुण होंगे नहीं ऐसा नहीं है कक्षा एक के विद्यारति को पढ़ाने के लिए जो गुण होने चाहिए शायद वो उच्छ सिक्षा में 18 साल के बच्चे को पढ परिवार के माहौल से बाहर निकलता है और विद्याले आता है अपने माबाप के संडरक्षन से बाहर निकलता है वो एक ऐसा महौल खोजेगा जहां उसको परिवार का महौल मिले और सिक्षक के शायद यही अपेक्षाएं होंगी कि वो बच्चे को कक्षा कक्ष में ऐसा ही मह हौल दे उसको परिवार जैसा लगे लेकिन ग्यारा साल का बच्चा तो शायद पांचवी या च्छटी में पहुंच जाए वो ये नहीं अपेक्षा करेगा वो पांच साल तक विद्याले में रह चुका है तो उसको अपने दोस्तों के साथ रहने की आदत पड़ गई है और विद्याले को भी वो अपना एक परिवार जैसा मानने लगा है तो उसके लिए सिक्षक को जो कारेकलाब करने के आवशकता है वो अलग होंगे तो कक्षा एक के सिक्षक कक्षा पांच के सिक्षक कक्षा आठ के सिक्षक के गुन अलग होने होंगे और जो इन गुनों को समझ करके सिक्षन करेगा वही एक प्रभावी सिक्षक होगा और हम इसी पर चर्चा आज करेगे जैसे कक्षा एक और कक्षा पांच में अंतर है वैसे ही हर दिन का एक कक्षा कक्ष हर दिन का बच्चा अलग बच्चा है हर दिन एक नया दिन है आपने किसी बच्चे को महिने भर भी पढ़ाया है तो ऐसा मत मान के चलिए कि आज उसके साथ वही कर सकते हैं या उसी रफतार से आप पढ़ा सकते हैं वो समझेगा जैसा दूसरे दिन होता है क्योंकि हर दिन बच्चा एक नए परिवेश से निकल के आता है और शायद वो आज के परिवेश के लिए तैयार हो या न हो जैसे पिछली रात को अगर बच्चा देर तक जगा है उसकी नींद पूरी नहीं हुई है उसके घर में कोई कारेकरम था या कहीं यात्रा में गया था या कोई सिनमा देख रहा था तो बच्चा ठका होगा और उसको नींद आती होगी लेकिन आपकी अपेक शायद चुकि उसको आपने महीने भर से देखा है अलग होंगी तो आपको ये समझनी किया वेशक्ता है कि हर दिन हर बच्चा एक नया बच्चा होता है अधिगम की प्रक्रिया सुरू करने के पहले एक बार परिचे होना चाहिए हर दिन का ताकि आप समझ सकें आज कौन सा बच्चा कितना उत्सुख है कितना एनरजेटिक है ताकि आप उसी प्रकार अपने कक्षा कक्ष के कारेक अलापों को विवस्थित कर सकें। आप एक सिक्षन प्रक्रिया सोचते हैं और उस तरीके से आप पढ़ाते हैं। लेकिन क्या हर दिन एक ही प्रक्रिया लगाई जा सकती है। समय समय पर अपनी कक्षा की सैक्षिक प्रक्रिया और सिक्षन पद्धती को परश्कृत परिवर्दित करते रहें अगर आप हर दिन एक ही कारेकलाब करेंगे तो बच्चे बोर भी हो जाएंगे और सायद उनका मन भी नहीं लगेगा कोई सिक्षन रणनी नहीं है लगातार न समझके दूसरों से सीखके बच्चों से जान करके अपने तरीके को बदलने की आवेशक्ता पड़ती है ताकि बच्चा हर दिन एक नए माहौल का अनुभाव करें ताकि वो सीख सके और नुवेल्टी का एक नया पन जो होता है उसका फाइदा हो क्या कारण है लोग कहते हैं कि बच्चा चलता हुआ स्कूल आता है और दौरता हुआ स्कूल से जाता है लोग कहते हैं कि उसको आने का मन नहीं होता है इसलिए वो चलते हुए आता है लेकिन जब छुट्टी होती है घंटी बचती है तो वो दौरते हुए घर जाता है क्यो कि वो छुट्टी पाने जैसा अनुभव करता है ऐसा क्यों है बच्चे क्यों नहीं दौरते हुए स्कूल आते हैं और चलते हुए लोटते हैं कहने की बात होगी शायद आपके बच्चे ऐसा नहीं करते हो लेकिन ऐसा ही होना चाहिए कि बच्चे दौरते हुए विद्याले आना चाहें वो उनको विद्याले आने की इच्छ हो तो हम ऐसा क्या करें कि विद्याले का माहौल ऐसा हो कक्षा कक्ष का माहौल ऐसा हो कि विद्यारती आना चाहे और तभी अधिगम बढ़ेगी और तभी हम ज़्यादा प्रभावी शिक्षक माने जाएंगे तो पहले अपने सिक्षारतियों की मानसिक स्थिती को हम कैसे जाने इसके लिए विशेश कर शुर्याति वर्सों में बच्चों से समवाज जा दिया बच्चों से बात करें हम अक्सार ऐसा मानते हैं कि छोटे बच्चे अपनी बात बता नहीं पाएंगे तो हम बड़े बच्चों से बात करते हैं पूछते हैं लेकिन छोटे बच्चों से बात नहीं करते हैं उनसे नहीं पूछते हैं बात करके तो देखिए वो आपको ऐसी बातें बताएंगे जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा एक कक्षा ऐसा तै करिए जिस दिन आप कम बोलेंगे बच्चों को ज़्यादा बोलने देंगे उन से सुनेंगे और देखिए वो आपके बारे में कैसी बाते बताते हैं वो आपको बताएंगे कि आप क्या क्या करते हैं कभी उनको पूलिए कि मैं कैसे पढ़ाता हूं बता के दिखाओ वो आपको बताएंगे कि आप क्या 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 करते हैं फिर आपको पता चलेगा कि किन चीजों से उनको ज़्यादा ख़तुहल होता है और किन चीजों से वो ज़्यादा सीखते हैं हम पढ़ाते क्यूं है हम इसले पढ़ाते हैं कि वो सीख सके परंतु हमारी पूरी पद्धती परिक्षा आधारित हो गई है और हमारी उपादेता या हमारी सक्षमता इस बात से जानी जाती है हमारे विद्यार्थी कितना अच्छा करते हैं परिक्षा में परिक्षा का महल भी अलग होता है कक्षा कक्ष में ले गई परिक्षा किसी प्रतियोगिता के लिए ले ले गई परिक्षा या वर्षांत में वर्ष के अंत में जो परिक्षा होती है वो परिक्षा या कोई competitive exam के लिए परिक्षा आप पाएंगे कि अलग-अलग बच्चा अलग-अलग माहौल में अलग तरह से परफॉर्म करता है तो क्या आपने अपने बच्चों को अलग-अलग माहौल में परिक्षा देने के लिए तयार किया है हो सकता है आपके एक अख्षा का सबसे अच्छा बच्चा जिसको आप समझते हैं बहुत अच्छा है और परफॉर्म करता है क्योंकि आप क्लास टेस्ट में पाएंगे हैं कि वो अच्छा करता है शायद परतियोगीता परिक्षाओं में अच्छा नहीं कर रहा है क्योंकि आपने शायद परिक्षा उसको उस माहौल के लिए तयार नहीं किया है तो हर बच्चे की सैक्षिक एविं पारिवारिक प्रिष्ट भूमी की जाच करें और तरदनुसार सिक्षन योजना बनाएं हर बच्चा हर परिष्टिती के लिए तयार नहीं है उसकी पारिवारिक प्रिष्ट भूमी है उसको प्रभावित करती है और आपके सैक्षिक या पढ़ाने के तरीके से भी वो प्रभावित होता है तो यदि आप बच्चों को जानते हैं कि उनको कोई प्रत्योगिता परिक्षा देनी होगी या साल के अंफ में परिक्षा देनी होगी तो उसके लिए बारी-बारी से उनको एक मौक टेस दे सकते हैं तयारी करा सकते हैं और आपके बच्चे इन परीक्षाओं में अच्छा करेंगे और तब यदि परीक्षा पर आधारित बच्चों के रिजल्ट पर आधारित आप का जांच होना है आपके प्रभावी होने का मापदन होना है तो यह आपको पता चलेगा कि आपने जिसके लिए तैयारी किया वो सीखने के माहौल को और सीखने के गती को तेज करना ही हमारा उद्देश होना चाहिए बच्चा सीख सके और किवल आप जब पढ़ाते हैं कख्षा कख्ष में जब पढ़ाते हैं तब ही वो सीखे यह अच्छी बात नहीं है इसको स्पून फीडिंग कहेंगे बच्चा पूरे जीवन अपने शिक्षक पर आधारित न रहे कि जब सिक्षक मिलेंगे तब ही सीखेंगे सीखना और जीवन पर्यंद सीखना लेर्निंग और लेर्निंग टू लेर्न ये बहुत जरूरी है बच्चों में ऐसे आदत पैदा करनी चाहिए कि वो हमेशा उच्षक रहें हर चीज़ को जानने में अपनी रुची दिखाएं और लगातार सीखते रहें यदि बच्चपन में यादत लग जाती है तो वो जीवन पर्यंद सीखने की प्रक्रिया को जारी रखेंगे और सीख्षा का उद्देश हमको लगातार सीखते रहने का ही तो है सीख्षार्तियों की प्रशंसा करने से वो अच्छा अनुभव करते हैं और सीख्षार्तियों की प्रशंसा करने में उदार रहें, अपने हाव भाव के माध्यम से अपनी अस्विकरतियों को वेक्ष करें, क्योंकि अपना अनुमोधन और अस्विकरती वेक्ष करना महत्वपूर्ण है, जब आप किसी विद्यारती को कक्षा कक्ष में कहते हैं बहुत अच्छा किया तुमने, तो वो भी अ आवशक्ता नहीं है आप अपने हाव भाव से अपने चेहरे से अपने आँख से ये बता सकते हैं जैसे किसी बच्चे ने अच्छा किया बहुत अच्छा वो बच्चा भी अच्छा अनुभव करेगा और दूसरे भी प्रयास करेंगे कि उनको भी ऐसी स्विकृति मिले और आपकी आँखों से ये वेक्ट होना चाहिए कि ये नहीं होना चाहिए ये नहीं करो आपको जानना होगा कि आप अपने आँख का अपने हाव भाव का इस्तमाल कैसे करेंगे अपनी स्विकृति और अस्विकृति के लिए सिखशकों को सिर्फ अपनी वाणी से नहीं अपने हाव भाव से भी ये बताना होता है और जब आप ऐसा करते हैं तब आप एक प्रभावी सिखशक होते हैं हम अपना सब्सक्त मुल्यांकन करते रहते हैं हम अपने बारे में हमेशा जानने का प्रयास करते हैं कि मैं कैसा पढ़ा रहा हूँ आम तोर पर तो यह हमें पता चल जाता है जब हम पढ़ाते हैं और पढ़ा के करक्षा करक्षे बाहर निकलते हैं तो हमें अनुभव हो जाता है कि आज की ये कक्षा कैसी रही बच्चों ने ये मेरे विद्धार्थियों ने कैसा अनुभव किया और ये बड़े विद्धार्थी और छोटे विद्धार्थी में भेद नहीं है आपको देखके लग जाएगा कि अगर आपके छोटे विद्धारती भी है छे साल साथ साल के विद्धारती हैं तो वो कैसा अनुभाव किया और आज की कक्षा में वो कैसा अनुभाव किया लेकिन आप और भी तरीके अपना सकते हैं आजकल रिकॉर्ड करने के सुविदा आपके मुबाइल पर होगी कई बड़ जब आप पढ़ाते हैं तो अपने लेक्चर को रिकॉर्ड करिए स्वैम देखिए आपको स्वैम पता चल जाएगा कि आपने क्या किया कक्षा कक्ष में जो आपको लगता है कि आगे नहीं करना चाहिए और ऐसे रिकॉर्डिंग को अपने सहकर्मियों को दिखाईए सहकर्मी का मुल्यानकन एक अच्ची गणनीती है कक्षा में सहकर्मी के साथ योचना बनाए और उसका मुल्यानकन करे आप अपने सहकर्मियों को जब दिखाएंगे तो उनसे पूछिए कि ऐसा कौन सा चीज़ है जो आपको लगता है मुझे बदलना चाहिए और मैं क्या करूं कि मेद्या शिक्षन ज़्यादा प्रभावी हो सके आपके सहकर्मी सबसे अच्छे सुनूता हो सकते हैं आपके अच्छे जज़ हो सकते हैं जो आपको बताएंगे कि आप क्या करें कि आप ज़्यादा प्रभावी हो विद्याले में माता-पिता और प्रबंधन का एक बड़ा महत्वपूर्ण योगदान है हमारे अभी भावक अपने बच्चों पर काफी सारी चीजें लाद देते हैं माता-पिता अपने बच्चों को कहते हैं कि ये तो डॉक्टर ही बनेगा ये पाइलट बनेगा ये अफसर बनेगा ऐसी बाते माता-पिता कहते रहते हैं और बच्चा भी अनुभव करने लगता है कि मैं ऐसा ही हूँ और ऐसा ही बन सकता हूँ लेकिन सिक्षक होने के नाते आप शायद बच्चित को देख करके उसके गुणों का लेखा जुखा करके ऐसा नहीं अरभव करते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि विद्यारती एक अलग दुनिया में है उसकी अपेक्षाएं अलग हैं और यह पूरी नहीं हो रही है तो माता पिता को ऐसा लगता है कि शिक्षक अपना काम सुचारू नहीं कर रहे हैं किसी दूसरे की इच्छाओं को हम कैसे मूर्त रूप दे सकें यह हम पर छोड़ दिया जाता है देखिए किसी भी माता पिता के पास एक दो तीन बच्चे होते हैं लेकिन हमारे पास चालिस चालिस बच्चे होते हैं इन सभी बच्चों की अभिलाशाएं अलग होती हैं उनके कारिकलाप अंदर होते हैं अलग होते हैं और उनके सीखने की प्रक्रिया भी अलग होती है इन सब को हम साथ लेके कैसे चलें यही तो चैलेंज है हमारे लिए और शिक्षक होने के नाते हम इसको पूरा करते हैं और अभी हम प्रभावी माने जाते हैं तो आपको यह जानना होगा कि बच्चों से सुने अभी भावकों से सुने और अभी भावक जब आप से मिलने आते हैं पेरेंट टीचर मीटिंग में तब आप उनको बताएं कि आपके बच्चे में कौन से ऐसे गुण है वो क्या कर सकता है और उनको आप बता भी सकते हैं कि आप अपने बच्चों से क्या आपेक्षा करते हैं और क्या करना चाहिए ताकि वो आगे से अपना बोज उस पर नडाले ये काम आप दोर पर शिक्षकों का नहीं होगा परन्तु यहसा करना अच्छा होगा ताकि आपका काम आसान हो जाए जो भार माता पिता दे के भेजते हैं वो आप कम कर सके बच्चों की छमताओं और अकुशलताओं के बारे में अपने प्रबंधन को जागरूप करें प्रबंधन हमेशा चाहेगा कि सभी बच्चे समान रूप से परदर्शन करें लेकिन यह पून्स्ता संभव नहीं है इसलिए प्रबंधन को शिक्षित जागरूप या सूचित करते रहे विद्याले प्रबंधन क्या चाहता है हमसे कि सारे बच्चे 95 पतिशत अंक पाएं यह संभव नहीं है कोई बच्चा अंग्रेजी में रुची रखता है तो अंग्रेजी में ज्यादा नंबर आएगा कोई हिंदी में रखता है तो हिंदी में आएगा कोई गणित में रखत है कि सभी बच्चे 45 प्रतिशत अंक लाएं यहां दोनों बातों को ख्याल रखना होगा हमारे बच्चे अलग-अलग परिवारों से आते हैं तो उन सब बच्चों को हम एक जैसा पढ़ाते तो हैं लेकिन वो एक जैसा रिफ्लेक्शन नहीं करते हैं यह बात माता पिता को समझाएं और प्रबंधन को भी समझाएं हमारे उपर अपार भार होता है हम माता पिता के जो अपेक्षाएं हैं प्रबंधन के अपेक्षाएं हैं उन दोनों को साथ ले करके कैसे चल पड़ें और जैसा हमने कहा कि हमको बच्चे भी बताते रहते हैं कि हम कैसा पढ़ाते हैं लेकिन जब आप बच्चों से बात करते हैं उनकी कहानिया सुनते हैं या वो आपको कुछ बोलते हैं तो उसका प्रभाव आप पर कैसा पढ़ता है ये ध्यान रखें मैं एक आप से वाक्या साजा करना चाहूंगा एक बच्चा था जिसको उसके माता पिता किसी स्कूल काउंसिलर के पास ले गए और काउंसिलर ने पूछा कि तुम्हारे शिक्षक कैसे पढ़ाती हैं उसने का कि बहुत अच्छा पढ़ाती हैं लेकिन वो बहुत स्ट्रिक्ट हैं बहुत कड़ी हैं वो कई बार हम लोगों को पिटाई भी कर देती हैं कख्षा कख्ष के बाहर खड़ी भी करती हैं फिर हमको मुर्गा भी बनना पड़ता है तुकि यह काउंसिलर थी तो उसने उन्होंने बच्चे को बताया कि अरे तुमको थपड लगाती हैं तुमको कख्षा कख्ष के बाहर खड़ी करती हैं कहां वो तो बहुत गुस्ते बाज हैं कहां नहीं ऐसा नहीं कर सकती हैं अगर अगली बार करें उनको बोलना कि मैडम आप ऐसा नहीं कर सकती हैं अगर आपने हमको पिटाई किया तो आपकी नौकड़ी चले जाएगी ऐसा मना है कानून से शिक्षी का बहुत नाराज हुई जब पेरेंट टीचर का मौका आया तो शिक्षक्या ने उसके अभी भावकों से कहा कि आपका बच्चा तो बड़ा इंडिस्प्लिन्ड है बड़ा उद्दंड है यह मुझको बताता है कि मेरी नौकड़ी चले जाएगी अगर मैं इसकी पिटाई किया तो माता पिता यह पूरे वाक्यों को सुन करके दोनों बातों को रिलेट किये कि उस कांसिलर ने इस बच्चे को क्या कहा था और यह बच्चा जाके अपने शिक्षी का को आपका बच्चा बड़ा उद्धंड है सिक्षी का भूल गई कि यह वो अपने मंद से बोल ही नहीं सकता था इसको किसी ने कहा होगा यह बत उनको यह सुन करके और बच्चे का एक्सपोजर क्या है बच्चा किन लोगों से मिल रहा है बच्चा कैसी बाते सुन रहा है यह सोचना चाहिए था इसके बज़ाए कि वो बच्चे पर नाराज हो और बच्चे पर ध्यान देना छोड़ दें माता पिता अपने बच्चों को हम पर छोड़ के जाते है माता पिता पर एक दो तीन बच्चों का भार होता है हम पर चालिस चालिस बच्चों का भार होता है और हम दाई तो लेते हैं क्योंकि सिक्षक होने के बड़े दाई तो हैं बड़ा भार है लेकिन इसका जो रिवार्ड है वो भी बहुत बड़ा है कोई भी माता पिता के दोन तीन बच्चे ही उनको कहेंगे कि मा या पिता जी आपने जो हमारे लिए किया और आपके कारण जो मैं बन सका उसके लिए धन्यबाद या मैं अपने को धन्य मानता हूँ कि आपका पुत्र हुआ या पुत्री हुई लेकि अंदाज कीजिए पूरे जीवन काल में हम कितने बच्चों को पढ़ाते हैं हजारों बच्चे लौट के आते हैं और वो पहुँच हुके कहते हैं कि आपने ही पढ़ाया और आपके ही कारण मैं यहां हूँ हम हजारों बच्चे के माबाब बनते हैं तो ये भारत बड़ा है लेकिन reward भी बड़ा है हमारे इतने बच्चे होते हैं कि हम दुनिया भर अपने बच्चों के बदोलब जाने जाते हैं तो हमारे वांगमे में ऐसा है आप कई सारे experiments हुए हैं आप उनको देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि हमारे यहां बहुत सारे ऐसे experiments किये गए जो बहुत प्रभावी हुआ है गुजरात के गिजु भाई वदेका ने बहुत सारे experiments किये थे वो पेशेशे वकील थे लेकिन उनकी रुची बच्चों में थी पढ़ने पढ़ाने में थी उन्होंने विद्याले में जाकर के बड़ी सारे experiments किये और वो जान की का विशा है कि हम गिजु भाई वदेका के experiments को नहीं पढ़ते हैं उनकी किताब कभी निकाल के जरूर पढ़िये दिवास्वपन गिजु भाई वदेका ने अपने सारे experiments को अपनी पुस्तक दिवास्वपन में लिखा है और वो उपलप्त है उसको कभी पढ़िये बढ़े हुए और उनकी अधिगम की जो रफ्तार थी वो भी बढ़ी है ऐसे ही पंडी दीन द्यालूपाद ध्या ने बढ़ी अच्छे अपने lectures दिये हैं जिनको कि हम integral humanism एकात्म मानाव दर्शन के नाम से जानते हैं कभी निकाल के उसको पढ़िये मुझे एक वाक्या या या पोधे से ये तो नहीं अप एक्षा करते हैं उसको नहीं करते हैं कि मुझे पैसा दो तब मैं तुम्हें पानी पटाऊंगा हम ऐसे ही अपने बच्चों को सीचे इनको तैयार करें इनमें पानी खाद डाले ताकि ये बड़े होके बड़े ब्रिक्ष बन जाए और फल तब हम उसका ग्रहन करेंगे तो बच्चों को हमें संजोरना पड़ता है उनको प्यार से बढ़ाना पड़ता है ताकि वे बड़े होकर के इतना बड़ा हो जाएं कि इतने फल लगें कि हम उसका सेवन कर सके हमारी परमपरा रही है यह हम गुरु को गोविन के तुलना करते हैं लेकिन क्या कारण हुआ कि आज गुरुओं की ये स्थिति है कई बार कहा जाता है कि हम शिक्षक इसलिए बनते हैं क्योंकि और कुछ नहीं मिला हो सकता है हमें से कई लोगों के जीवन में ऐसा हो कि हमें हमें कोई दूसरे नौकरी पसंद थी लेकिन वो नहीं मेरा तो हम सिक्षक बनें लेकिन अब तो सिक्षक बन गए हैं हमको वो करना चाहिए जो हमसे अपेक्षित है कहा गया है गुरु गोविन दूखड़े काके लागूं पाएं बलिहारी गुरु आपने गोविन दियो बताए गुरु को गोविन से उपर का दर्जा दिया गया है अगर गोविन से मुलाकात होगी भगवान के दर्शन होंगे तो तभी होंगे जब गुरु आपके पास होगा और सुभागी की बात है कि हम और आप गुरु बने हैं या यह मौका लगा है तो हमेशा अपने को जज करें अपने पढ़ने पढ़्हाने के तरीके को जज करें और सतत प्रियास करें कि आप बहतर बनते जाएं और कोई भी सिक्षक पैदा नहीं होता है ये ट्रेनिंग का विशे है कि हम कैसे पढ़ते हैं और कितना ट्रेंड होते हैं और कैसे लगातार प्रयास करके एक बहतर सिक्षक बनते हैं तो अगर आप एक बहतर सिक्षक बनना चाहते हैं प्रभावी सिक्षक बनना चाहते हैं तो मेरे तरफ से दो तीन चीज़ें एक लगातार प्रयास करिए और ये जानिए कि नई कौन सी चीज़ें आई हैं जिनको आपको सीखना चाहिए ताकि आप अपने कक्षा कक्ष में उसको बता सकें और लागू कर सकें कॉंटेंट के लेवल पर और प्रोसिस के लेवल पर कैसे पढ़ाया जाए और क्या पढ़ाया जाए विद्यारतियों से जानने की का प्रयास करिए क्योंकि वही आपको सबसे बढ़िया आकलन ले सकते हैं कि आप कैसा पढ़ाते हैं अभी भावकों से पता करिए और अपने सह योग्यों से पता करिए कि आप कैसा बढ़ाते हैं सिक्षक बनना आसान काम नहीं है मुश्किल का काम है लेकिन हमने आपने तैय किया है कि हम सिक्षक बनेंगे और हम अपने बच्चों को ऐसा बनाएंगे कि वो अपने जीवन में लगातार खुश रहें और सीखने की प्रक्र प्रभावी शिक्षक बना सके इसमें और कई सारे विशे जोड़े जा सकते हैं और चर्चा लंबी हो सकती है परन्तु आज हम इतनी ही चर्चा करेंगे और आप आपस में मिलकर के बात करें अपने सहयोग्यों से बात करें और ये हमेशा जानने की कोशिक करें एक प्रभावी बना रहे या उसके प्रभाव में बढ़ोतरी होती रहे वो कैसे बहतर हो और उसको अपने जीवन में उतारिए मैं आशा करता हूँ कि इन विश्यों से इन बिंदूओं से आपको कुछ मार्ग दर्शन मिलेगा और आप इस पर प्रयास करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद